अगर आप चेहरे के अनचाहे बालों को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं और उसका ट्रीटमेंट आप नेचुरल तरीके से करना चाहती हैं तो आज एक बड़े ही कमाल का तरीका आप लोग को बता रही हूँ। इस तरीके से अनचाहे बालों को हटाएंगी तो सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि दोबारा से उसकी ग्रोथ जो निकलेगा बहुत कम मात्रा में होगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चेहरे के अनचाहे बाल हम महिलाओं को बहुत परेशान कर देता है और इसको हटाने के चक्कर में हम बहुत कुछ ट्राई करते हैं, मन चाहा हमें रिजल्ट नहीं मिलता है। लास्ट में हम पार्लर जाकर थ्रेडिंग कराते हैं, वैक्सिंग करा लेते हैं, क्रीम का यूज करते हैं और बहुत सारा तरीका अपना लेते हैं, लेकिन उसका क्या रिजल्ट होता है, स्किन पूरी तरह से डार्क हो जाता है, लूज होने लगता है। आज जो ये तरीका आप लोग को बता रही हूँ स्किन के लिए बिल्कुल सेफ है और इसे हर कोई यूज कर सकता है, चाहे आप एक टीनेज में हैं चाहे आप एक महिला हैं, सभी लोग इसे अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। इसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, लेकिन इसका रिजल्ट आपको खुश कर देगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए देख लेते हैं कि किस तरीके से बनाना है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक कटोरी ले लेना है, ठीक है। इसमें आपको ऐड कर देना है एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। जो दो रुपये का कॉफ़ी का पैकेट आता है वही मैं यहाँ पे ले रही हूँ। इतना फेस के लिए काफ़ी है। कॉफ़ी में स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज होता है, लेकिन facial hair को ये कैसे रिमूव करेगा? आप सभी के मन में सवाल चल रहा होगा कि कॉफ़ी अनचाहे बालों को कैसे हटाएगा, तो वीडियो पर बने रहिएगा। आज का वीडियो आप पूरा देख लेते हैं तो खुशी से झूम उठेंगे। और जो आप हर मंथ पार्लर जाती हैं तो कभी भी आप पार्लर नहीं जाएंगी, खास करके अनचाहे बालों को हटाने के लिए। आज का वीडियो आप सभी के बड़े काम आएगा और इस तरीके से बनाकर आप अप्लाई करेंगे तो पहली बार में काफ़ी सारा बाल निकल जाएगा, दोबारा से उसकी ग्रोथ भी नहीं होगी। तो एक चम्मच आपने ले लेना है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी फेस पे लगाने के फ़ायदे के बारे में भी आप लोग को आगे बताऊंगी और एक किस तरीके से अनचाहे बालों को हटाता है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो बस इतना ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप होम रेमेडीज पे विश्वास करते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए और इसे अपने फेस पे अप्लाई करिए। एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर है प्लस एक चम्मच ही भर के आपको इसमें डाल देना है शहद, थोड़ा सा हल्दी। हल्दी का क्या रोल है? हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण पाया जाता है और जब हम अनचाहे बालों को हटाते हैं तो वहाँ पे स्किन रेड सा हो जाता है, दाना निकलने लगता है। तो हल्दी ये सारे स्किन प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा, फेस पे दाना भी नहीं निकलेगा और स्किन रेड भी नहीं होगा। साथ में इसमें आपको ऐड कर देना है थोड़ा सा गेहूं का आटा, जो कि हम सभी के घर में रोटियां बनता है। बहुत थोड़ा सा लीजिएगा, ज़्यादा इसमें लेने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा बना कर रखना भी नहीं है। उतना ही बनाइएगा कि एक बार में ख़त्म हो जाए। अगर आप इसे अपने हाथ और पैर पे लगाना चाहती हैं तो इसकी क्वांटिटी आप थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा, लेकिन फ़िलहाल अभी मैं अपने फेस के लिए बना रही हूँ और हर बार मैं आप लोग के लिए अलग-अलग रेमेडी शेयर करती हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए अपने दोस्तों में।
इसमें आपको आधा चम्मच गेहूं का आटा डालने के बाद अब इसका घोल हमें किस तरीके से बनाना है तो दो ऑप्शन मैं आप लोग को दे रही हूँ। या तो आप गुलाब जल भी ले सकते हैं या तो रॉ मिल्क यानी कि कच्चा दूध। फिलहाल अभी मैं यहाँ पे रॉ मिल्क ले रही हूँ क्योंकि इसमें पाया जाता है स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज। तो कच्चा दूध थोड़ा सा लेकर इसमें डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप अपने फेस पे रॉ मिल्क नहीं लगाना चाहती हैं तो इस केस में आप गुलाब जल भी इसमें ले सकती हैं। स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसे आपको दो से तीन मिनट के लिए रख देना है ताकि ये अच्छे से फूल जाए और जब आप इसे अपने फेस पे लगाएं तो पूरी तरह से स्किन को पकड़ ले। तो दो मिनट के लिए रखिएगा ज़रूर, उसके बाद ही फेस पे अप्लाई करिएगा। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं कि इसे फेस पे हमें किस तरीके से लगाना है। तो सबसे पहले आपको दो काम करना होगा अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहती हैं पहली बार में तो। दो काम क्या है, सबसे पहला स्टेप आपका होना चाहिए फेस को क्लीन करना, ठीक है। फेस को अपने अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा और दूसरे स्टेप में आपको स्टीम लेना है। फेस पे स्टीम भी लीजिएगा। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा बाल है तो बहुत सारी महिलाओं के फेस पे जो दाढ़ी मूछ दिखने लगता है, देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो उस केस में आप अपने फेस पे स्टीम ज़रूर लीजिएगा, जिससे क्या होगा कि जो अनचाहे बालों का जड़ है वो कमज़ोर हो जाएगा। तो फेस पे स्टीम भी लीजिएगा। अगर आपके फेस पे हल्का फुल्का रुआ है, पता नहीं चलता है, लेकिन थोड़ा बहुत आपको लगता है कि बाल है, तो इस केस में आप स्टीम मत लीजिएगा। लेकिन फेस पे बहुत ज़्यादा बाल है तो स्टीम ज़रूर लीजिएगा, तभी जाके आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब इसे आपको पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं। अगर आप इसे अपने हाथ और पैर पे लगाना चाहती हैं तो लगा सकती हैं, ठीक है। वहाँ का बाल भी ये हटा देगा, लेकिन कई बार आपको अप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि हाथ पैर का जो बाल होता है उसका जड़ बहुत मजबूत होता है। जो फेस पे बाल होता है, हेयर्स होता है, उसका जड़ भी कमज़ोर होता है, लेकिन हाथ पैर का जो बाल होता है उसका जड़ बहुत मजबूत होता है। तो हाथ पैर पे एक बार में आपको रिजल्ट नहीं देगा, कई बार आपको अप्लाई करना पड़ेगा। अब जान जाते हैं कि कॉफ़ी आखिर क्यों हम यूज किए हैं, कॉफ़ी अनचाहे बालों को हटाएगा कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड, कॉफ़ी में स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज पाया जाता है और इसमें भरपूर मात्रा में कैफीन होता है। इसमें जो हम शहद लिए हैं, गेहूं का आटा और कॉफ़ी, ये मिल के इतना ज़्यादा स्टिकी हो जाएगा और फेस पे लगाने के बाद पूरी तरह से स्किन को चिपक जाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे कॉफ़ी ली हूँ। अनचाहे बालों को हटाने के चक्कर में हम अपने स्किन को इतना ज़्यादा डार्क कर लेते हैं। जब बार बार फेस पे थ्रेडिंग होता है, upper lip का जो एरिया होता है पूरी तरह से डार्क दिखने लगता है। तो स्किन को ब्राइट भी करेगा। कॉफ़ी के बहुत सारे फायदे हैं, अनचाहे बालों को भी हटाएगा facial hair को तो रिमूव करेगा, साथ में स्किन के डार्कनेस को भी ख़त्म करेगा। तो चलिए जी, अब देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से हमें रिमूव करना है। जब हम अनचाहे बालों को हटाते हैं, उसके लिए कोई भी पैक लगाते हैं तो बनाने से ज़्यादा ध्यान देना चाहिए उसे रिमूव करने पे। अगर ये तरीका आपको नहीं पता चलेगा तो फिर आप कुछ भी अपने फेस पे लगा लेंगी, अनचाहे बाल निकलेगा भी नहीं और आपको कोई भी रिजल्ट भी नहीं मिलेगा। अब इसे किस तरीके से आपको रिमूव करना है, सबसे पहले एक गीली हैंकी ले लीजिएगा और इस तरीके से अपोजिट डायरेक्शन में आपको क्लीन करना है। वीडियो में आप लोग देख सकते हैं, एक एक स्टेप मैं आप लोग को दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से अपोजिट डायरेक्शन में क्लीन करिएगा। जहाँ पे बहुत ज़्यादा बाल है वहाँ पे थोड़ा सा आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। फिलहाल आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से इसे मैं रिमूव कर रही हूँ। सेम इसी प्रोसेस को फॉलो करिएगा, वीक में दो बार करिए, उसके बाद आपको खुद ब खुद रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको खुद एहसास होगा कि facial hair जड़ से निकल रहा है, दोबारा से उसकी ग्रोथ भी बहुत कम मात्रा में होगी। तो आप लोग से हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ फ्रेंड कि इसे आप ट्राई ज़रूर करिएगा, चाहे आप टीन एज में हो चाहे आप एक महिला हो, हर कोई इसे यूज कर सकता है। एक और बात मैं आप लोग से बोलना चाहती हूँ, चाहे आप पार्लर में जाकर थ्रेडिंग कराती हैं अनचाहे बालों को हटाने के लिए, चाहे होम रेमेडी के थ्रू हटाती हैं, दो काम आपको ज़रूर करना चाहिए। अब वो दो काम क्या है, सबसे पहले फेस को क्लीन करने के बाद या तो आप बर्फ़ लगा सकती हैं या तो फिटकरी, जो एलम होता है उसे गीला करके उसी एरिया पे आपको रफ करना है जहाँ का बाल आप रिमूव की हैं, ठीक है। या तो आप पार्लर में जाकर या तो घर पे जहाँ का बाल आप हटाई हैं उस एरिया पर आपको अच्छे से या तो फिटकरी लगाना है या तो बर्फ़, दोनों में से आप कुछ भी लगा सकती हैं। तो इस तरीके से क्लीन कर लीजिएगा। आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा सा रिजल्ट आया है मेरे फेस पे। जब आप इसे अपने फेस पे अप्लाई करेंगे तो पहली बार में ही आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। बहुत ही खूबसूरत सा रिजल्ट आता है इसे लगाने के बाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।